बनाते हैं तो इंग्लैंड को बासठ रनों पर समेट दें। 300 रन बनाते हैं तो इंग्लैंड को 13 रनों पर ही ऑल आउट कर दें। ये है पूरी खबर।
पाकिस्तान का खेल खत्म, World Cup पर Semifinal के लिए अंग्रेजों को दिखाने होंगे दिन में तारे। भारत में मेजबानी में खेला जा रहा वनडे World Cup 2023 अब Semifinal में एंट्री कर चुका है। Semifinal के लिए तीन टीम भारत, साउथ अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया पहले से ही तय हो चुकी हैं, जबकि चौथी टीम के लिए न्यूजीलैंड ने अपनी दावेदारी बेहद मजबूत कर ली है। वह कह सकते हैं कि न्यूजीलैंड ही चौथी टीम होने वाली है जो भारत से पहले Semifinal में भिड़ेगी, यानी पाकिस्तान टीम का सफर अब खत्म ही मान लीजिए। न्यूजीलैंड ने गुरुवार 9 नवंबर को बेंगलुरु के एम चिन्नास्वामी स्टेडियम में श्रीलंका के खिलाफ मैच खेला, जिसे तेईस दशमलव दो ओवर में ही पाँच विकेट से जीत लिया। इस धमाकेदार जीत के साथ कीवी टीम के दस अंक हो गए और उनका रन रेट भी जीरो दशमलव सात सौ तैंतालीस का हो गया है। जबकि पाकिस्तान और अफगानिस्तान टीम भी अब Semifinal में चौथे नंबर की दावेदारी कर रही हैं, मगर इन दोनों की उम्मीदें एकदम ना के बराबर ही हैं। Semifinal के लिए इंग्लिश टीम के लिए दिन में तारे दिखाने होंगे, तभी पाकिस्तान पहुंचेगा फाइनल में। पाकिस्तान टीम का ग्रुप स्टेज में आखिरी मुकाबला इंग्लैंड के खिलाफ 11 नवंबर को होना है। यह मैच कोलकाता के ईडन गार्डन में खेला जाएगा। यदि पाकिस्तान को Semifinal में एंट्री करनी है तो अंग्रेजों को दिन में तारे दिखाने होंगे, यानी कि babar azam की टीम की कप्तानी में पाकिस्तान टीम को इंग्लैंड के खिलाफ दो सौ सत्तासी रनों के अंतर से मैच जीतना होगा। इतने बड़े अंतर से मैच जीतने के लिए पाकिस्तान को 400 या 450 से ज़्यादा का स्कोर बनाना होगा। इसके बाद दमदार गेंदबाजी भी करनी होगी, मगर उसका पिछला प्रदर्शन देखते हुए ऐसा कर पाना बेहद मुश्किल लग रहा है। दूसरा ऑप्शन ये भी है कि यदि इंग्लैंड के खिलाफ पाकिस्तान टीम बाद में बैटिंग करती है, यानी टारगेट चेज करती है, तो उसे 16 गेंदों में ही इंग्लैंड को हराना होगा और दो सौ चौरासी रन बाकी रहते हुए मुकाबला जीतना होगा। यह तो किसी चमत्कार से कम नहीं होगा। ऐसे में दोनों ही मामलों में पाकिस्तान को अब Qudrat Ka Nizam का ही सहारा मान सकते हैं। पाकिस्तान के लिए Semifinal का समीकरण, इंग्लैंड के खिलाफ यदि पहले बैटिंग करते हैं तब करीब दो सौ सत्तासी रनों से अंतर मैच जीतना होगा। इंग्लैंड के खिलाफ यदि बाद में बैटिंग करते हैं तो करीब दो सौ चौरासी गेंद बाकी रहते हुए मैच जीतना होगा। अगर आप स्टेट देखेंगे, India number one, South Africa दूसरा नंबर, तीसरा ऑस्ट्रेलिया, चौथा न्यूजीलैंड, पांचवा पाकिस्तान, छठे अफगानिस्तान और सातवें नंबर पर है इंग्लैंड। पहले बैटिंग करते हुए पाकिस्तान के Semifinal का समीकरण, 400 रन बनाते तो इंग्लैंड को 112 रनों पर ढेर करें, 350 रन बनाते हैं तो इंग्लैंड को बासठ रनों पर समेट दें, 300 रन बनाते हैं तो इंग्लैंड को 13 रनों पर ही ऑल आउट कर दें। ये है पूरी खबर। ऐसे ही क्रिकेट की खबर देखना है तो लाइक करें, फॉलो करें, सब्सक्राइब करें।